हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज सुबह सुबह यानी कि सेकेंड जैन सेकेंड जनवरी को हम रीडिंग कर रहे हैं और आफ्टर न्यू ईयर आपके पार्टनर आज सुबह सुबह क्या सोच रहे थे ये हम देख रहे हैं आज की अपनी इस रीडिंग में, ठीक है। तो आज की रीडिंग का टॉपिक यही रहेगा कि आज सुबह सुबह आपके जो पार्टनर हैं वो क्या कुछ सोच रहे थे, उनकी फीलिंग्स क्या थी और इस रिलेशनशिप में आगे क्या होने वाला है ये हम देखेंगे। साथ ही साथ आपकी भी एनर्जी को चेक करेंगे, यानी कि सबसे पहले जो है हम ये भी देखेंगे कि आप क्या फील कर रहे हो, आप क्या सोच रहे हो, क्योंकि आपकी भी एनर्जी को चेक करना ज़रूरी होता है। तो आप अपनी एनर्जी को भी जो है रीडिंग, जब रीडिंग होती है तो आपकी एनर्जी जो चेक किया जाता है उस समय भी आप लोग देखिए, रीडिंग को स्किप करके मत देखिए ताकि आपको पूरी तरीके से पता चल सके और जो भी वहाँ पे बताया जाता है, जो भी अगर आपसे रेजोनेट करता है तो आपके लिए ही है ये रीडिंग, ठीक है। तो आपको किसी से पर्सनल रीडिंग लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ पे जो आप लोग बैठे हैं, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं, उन सब किसी से भी अगर रेजोनेट कर जाता है तो उनको पर्सनल रीडिंग लेने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो इसलिए कहती हूँ फोकस होकर के देखिए और पूरी लास्ट तक रीडिंग देखिए, ठीक है। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये रीडिंग, यानी कि देखते हैं कि आपके लाइफ में आपके जो पार्टनर हैं आज सुबह सुबह आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे थे। ओके, चलिए कार्ड्स निकालते हैं, तो फोकस कीजिएगा, फुल फोकस। जब तक मैं कार्ड सफल कर रही हूँ आपको क्या करना है, फुल फोकस करना है अपने पार्टनर के ऊपर। गहरी लंबी सांस लेनी है, अपने पार्टनर को याद करना है, अपने पार्टनर का फेस आपके सामने होना चाहिए। आंखें बंद कीजिए और उनका फेस आपको दिखाई देने लगेगा, ठीक है। उसे कहते हैं एकदम से विजुअलाइज करना, ठीक। बहुत सारे लोग होते हैं जो कहते हैं कि दीदी हमें तो मैनिफेस्टेशन आता ही नहीं है, तो मैनिफेस्टेशन करने का तरीका भी होता है, कभी मैं आपको बताऊंगी। गाइड करें angels, universe and sisters. Okay okay okay.
पहला कार्ड निकल आया है, देखते हैं। केमिस्ट्री का कार्ड है पहला card. Okay, twin flame is not ready. Okay, time for action, awakening, soul contracts. Okay, bottom of the deck देखते हैं। बॉटम ऑफ द डेक है यहाँ पे पेशेंस का कार्ड। ठीक है, ठीक है, पहले कार्ड के लिए हम फिर से कार्ड्स निकालते हैं, यानी कि क्लियर कर लेते हैं एनर्जी को। ठीक है, तो देखते हैं केमिस्ट्री का कार्ड क्यों है angels. Okay, page of cups, twin flame is not ready, nine of pentacles. Sign बताऊंगी आपको, फोकस रखना आप। Page of swords, awakening, six of pentacles, soul contracts, eight of wands. Okay, bottom of the deck, hermit का कार्ड। ओके, यहाँ पे जो कार्ड्स आए हैं इसके अनुसार से पहले मैं आपको साइन बता देती हूँ। Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius and Aries, Leo, Sagittarius. सारे एलिमेंट्स हैं, सारे साइन अवेलेबल हैं, सबकी सब राशियाँ उपलब्ध हैं यहाँ पे। चलिए, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर आज सुबह सुबह ना काफ़ी ज़्यादा अपने एक तरीके के एनर्जी को फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसा फील हो रहा है मुझे जैसे कि आपके पार्टनर आप दोनों के बीच की केमिस्ट्री के बारे में सोचते हुए दिखाई दे रहे थे। ऐसा दिख रहा था कि आप दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा प्यार, काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक सी फीलिंग्स आपके और आपके पार्टनर के बीच में है। यहाँ पे आपके पार्टनर को फील हो रहा था, जो कि यहाँ पे है एक बहुत ही प्यारी सी, एक बहुत ही प्यारी सी एनर्जी, जिसे कह सकते हैं कि यस, आपके पार्टनर को आपके साथ जो इनकी केमिस्ट्री है काफ़ी अच्छी लगती है। मुझे दिखता है कि आपके पार्टनर इस, इस रिलेशनशिप को काफ़ी ज़्यादा सीरियस लेते हैं, काफ़ी इंजॉय करते हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि पर्सन के दिल में, दिमाग में काफ़ी जो कहते हैं ना कि रोमांस का कीड़ा है ना, आपके पार्टनर के अंदर है और काफ़ी अलग सी एनर्जी के साथ ये पर्सन मुझे एकदम से फील करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसा भी फील हो रहा है कि ये पर्सन आपकी बातों को सुनना चाहते हैं, आपकी आवाज़ को सुनना चाहते हैं। आज सुबह सुबह पता नहीं यहाँ पे इनको इतना ज़्यादा स्ट्रेस क्यों फील हो रहा था। मुझे दिख रहा है कि पर्सन को बेचैनी सी हो रही थी कि आपसे ये पर्सन दो मिनट भी बात कर ले या आपकी आवाज़ सुन ले। काफ़ी गहरी सोच है आपकी पार्टनर की आज सुबह की, काफ़ी गहरी सोच। आपके कुछ पुराने मैसेजेस को रीड करते हुए पर्सन मुझे दिखाई दे रहे हैं, अपने इंट्यूशंस के सुनते हुए दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पे ये पर्सन कुछ इमेजिनेशंस भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे ऐसा फील हो रहा है। आप दोनों के बीच में जितनी बातें बनती थी, जिस तरीके से बातें बनती थी, मुझे वही फील हो रहा है कि यस, आपके पार्टनर उन सारी बातों को फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अंदर ही अंदर, अंदर ही अंदर एक जो सपना होता है उसको क्रिएट करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं आपके पार्टनर। मुझे ये भी फील हो रहा है कि आपके पार्टनर के अंदर मन ही मन चल रहा है। यहाँ पे ये पर्सन सोच रहे थे कि शायद आप जो है ना रेडी नहीं हो और आप इनके ट्विन फ्लेम हो और आप शायद रेडी नहीं हो इनके लिए। इनके, इनसे जुड़े कुछ बातें हैं, कुछ चीज़ें हैं जो कि जिसके लिए आप तैयार नहीं हो रहे हो और कहीं ना कहीं इनको लगता है कि अगर मैं ट्राई करता भी हूँ तो पता नहीं क्या होगा, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है ना कि आपके जो पार्टनर हैं, देखिए आपके पार्टनर के अंदर ना थोड़ा सा मैं देख पा रही हूँ कि अपने आप को आपसे एक कहते हैं ना कि थोड़ा सा कम समझना, मतलब कि आपको हाई लेवल का पोर्शन समझना और अपने आप को लो लेवल का पोर्शन समझना, ठीक है। आपके जो पोर्शन हैं आपके साथ काफ़ी पीसफुल टाइम निकाल चुके हैं और ये पर्सन का दिख रहा है कि ये पर्सन को जो है आपके साथ कंफर्ट फील होता है, ठीक है। ये पर्सन को सोचते हुए मैं देख पा रही हूँ कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच का जो रिलेशन है ना, इसके बारे में डीपली सोच रहे हैं कि जब हम दोनों रिलेशनशिप में थे तो कितना ज़्यादा उसके साथ कंफर्टेबल फील होता था, कितना ज़्यादा अच्छा मैं उसके साथ सिक्योर फील करता था, है ना, या करती थी, था थी पे ध्यान नहीं देना है। तो यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है कि ये जो पर्सन है कहते हुए सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं कि उसके जैसा पर्सन होना आज के टाइम में हर किसी के बस की बात नहीं है। एक तो आप सक्सेसफुल हो, आपको बहुत सारे अदर रिलेशन मिल सकते हैं अगर आप चाहो तो, ठीक है, लेकिन आप इन्हीं का इंतज़ार करते हो। लेकिन अभी मुझे लगता है कि आप अपने करियर में, आप अपने जॉब में बिज़ी हो, जिसकी वजह से ये पर्सन को लग रहा है कि शायद आप तैयार नहीं हो अभी या रेडी नहीं होगे।
आपके पार्टनर एक्शन लेने के बारे में भी सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि छोटा सा ही एक्शन लेना चाह रहे हैं। ये पर्सन छोटा सा ही एक्शन लेकर के आपसे बात करने की एनर्जी में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। थोड़ा सा मुझे दिख रहा है कि आपके ऊपर एक एक तरीके का नज़र रखना कह सकते हैं कि नज़र रखते हुए दिखाई दे रहे हैं। सोशल मीडिया के थ्रू हो सकता है कि आप दोनों की बातें ज़्यादा होती हों या आप लोग जुड़े हो, ठीक है, सोशल मीडिया के थ्रू। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके जो पार्टनर हैं इनके दिल से दिमाग से आप नहीं निकल पा रहे हो, इसीलिए ये पर्सन जो है ना आपके साथ एक्शन लेने के बारे में सोचते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। ये पर्सन अब बहुत जल्दी समझ चुके हैं कि नहीं, अब जो है ना यहाँ देर करने से या डिसीज़न को लेट करने से कोई फ़ायदा नहीं है। डिसीज़न जितनी जल्दी लिया जाए उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि ये पर्सन का मन बहुत है मैसेज करने का, आपको कोई अपने बारे में कुछ बताने का, है ना। तो यहाँ पे ये पर्सन का भी मन हो रहा है, इसलिए ये पर्सन सोच रहे हैं कि मुझे जो है ना यहाँ पे आराम आराम से, हौले हौले से, है ना, इस रिलेशनशिप में आगे बढ़ना चाहिए, बहुत ही सावधानी पूर्वक। नहीं तो जल्दबाजी करूँगा तो हो सकता है कि लड़ाई झगड़े भी हो जाएं किसी बात को लेकर के बेवजह, है ना। तो ये पर्सन को ये भी फील हो रहा था। आज सुबह सुबह ये पर्सन की अवेकनिंग मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि कुछ ना कुछ इनको एंजल की तरफ से गाइडेंस ज़रूर मिली है, इनके सोल ने इनको कुछ बताया ज़रूर है, या कहें तो अपने दिल की आवाज़ इस पर्सन ने सुनी ज़रूर है, जिसको लेकर के ये पर्सन अपनी लाइफ में आगे बढ़ते हुए आपके साथ मुझे नज़र आ रहे हैं। देखिए, ये पर्सन का मुझे ना आज सुबह सुबह काफ़ी अच्छी वाइब नज़र आ रही है, जैसे कि दुनिया बदलने बदल गई है ना, साल बदल गया तो मैं क्यों ना बदलूं अपने आप में। इस पर्सन को ये एहसास रहा और ये पर्सन ने सोचा ज़रूर है कि आपके साथ ये पर्सन कुछ कुछ स्टार्ट करने की एनर्जी में आ चुके हैं। मुझे यहाँ पे ख़ास तौर से दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना आपके साथ एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा रिलेशन बनाना चाह रहे हैं और इसीलिए अवेकनिंग का कार्ड के साथ सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड क्लियर बता रहा है कि यस, आपके पार्टनर को ना अब जो भी आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, जो भी आपकी एक्सपेक्टेशंस थी, वो अब आपके पार्टनर आपको देना चाहते हैं। जो भी प्रॉब्लम थी उसको सॉल्व करने की एनर्जी में आ चुके हैं, यानी कि सोच रहे हैं कि जो भी कॉन्फ्लिक्ट्स हुए, जो भी झगड़े हुए, जो भी प्रॉब्लम हुई, उसको कहीं ना कहीं अब ख़त्म कर देना अच्छा रहेगा, ठीक। तो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि ये पर्सन अब जो है ना आपकी बात भी पहले अगर नहीं सुना करते थे तो अब आपकी बात भी सुनेंगे और आपकी बातों को मान करके भी चलेंगे, ठीक है। ये पर्सन ने सोचा ज़रूर है कि मैं उससे जो है ना आ, रियल बात पूछूँगा कि आखिर प्रॉब्लम है क्या, प्रॉब्लम कहाँ से आई है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपके पार्टनर अब अपने आप में आपको समझना चाहते हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है, सिक्स ऑफ पेंटिकल्स और सो, सोल कॉन्ट्रैक्ट्स दोनों सेम कार्ड हैं, यानी कि आपके पार्टनर ठीक उसी तरीके से आपके साथ जो है ना ये इस रिलेशनशिप को बचाना चाहते हैं, ठीक है। इस रिलेशनशिप को खोने से कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए ये पर्सन बात भी करना चाहते हैं आपसे। मुझे दिखता है कि ये पर्सन बात भी करना चाहते हैं और बात करके इस रिलेशनशिप को सही भी करना चाहते हैं। मैं जहाँ तक देख पा रही हूँ ना कि देखिए ये जो पर्सन है ना आपके साथ इस रिलेशनशिप को जो है ना बात करके निभाना चाहते हैं और निभा करके एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा रिलेशन जो है ना बनाने की एनर्जी में आ चुके हैं। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर को सिर्फ एक रास्ता दिख रहा है कि मुझे जो है ना बातें करनी चाहिए, मुझे बातें करनी चाहिए। ये पर्सन सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं कि क्यों ना बातें हो तो सही तरीके से बातें हो, है ना, यानी कि आपकी भी बातें सुनी जाए और ये इनके मन में, इनके दिल में जो भी ख्याल आते हैं ना उसको भी जो है ना आप सुने, ठीक। तो मुझे ये दिख रहा है कार्ड में। चलिए कुछ और कार्ड्स निकालते हैं, देखते हैं कि आपके जो पार्टनर है ना वो क्या फील कर रहे हैं, ठीक है, क्या फील कर रहे थे। कुछ कार्ड्स निकालूंगी, उसके बाद आपके लिए कार्ड्स निकालूंगी। ओके, गाइड करें एंजल्स। ओके, ठीक है, एट ऑफ वॉन्ड्स अगेन यहाँ पे फीलिंग में आया एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड। कार्ड को हम ऊपर कर देते हैं वरना हमारे पास जगह बचेगा ही नहीं, है ना। Okay, so eight of wands का card, wheel of fortune, ace of swords. अगर अभी तक आपने यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड नहीं दिया है इस चैनल को सब्सक्राइब करके या वीडियो को लाइक करके तो ज़रूर कीजिए। चैरियट की एनर्जी है। Okay, queen of swords, bottom of the deck, knight of swords. आपके पार्टनर आना चाहते हैं आपके साथ, ठीक है, आपके साथ जो है ना ये पर्सन को फील होता हुआ दिख रहा है मुझे कि ये पर्सन को आपके लाइफ में आना है, कम बैक करना है इस पर्सन को। ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है कि नहीं, अब जो है ना रूठ के बैठना ये कहीं ना कहीं गलत है। रूठ के बैठने से कुछ नहीं होता है, अब आगे बढ़ना चाहिए, अब आगे बढ़ना चाहिए। मुझे नज़र आ रहा है कि यस, आपके पार्टनर को ना आपसे बहुत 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 मोहब्बत है, ठीक है। और इसीलिए ये पर्सन ना आपके लिए फ़ील कर रहे हैं कि नहीं, वो भी तो मेरा इंतज़ार कर रहा होगा या कर रही होगी। तो टाइम पीरियड जैसे ही चेंज होता है, जैसे ही समय बदलता है, वैसे ही मुझे उससे बात करनी चाहिए। आपके पार्टनर को फील होता हुआ दिख रहा है कि नहीं, मुझे बात करनी चाहिए, मुझे बात करनी चाहिए। इस रिलेशनशिप में जितनी भी जुड़ी हुई चीज़ें हैं उसके बारे में डिस्कस करना चाहिए। आपका और आपके पार्टनर का जो रिलेशन है, देखिए कहीं ना कहीं मुझे ऐसा भी फील हो रहा है कि इस रिलेशनशिप में इतनी सारी बातें हैं, इतनी सारी कुछ चीज़ें हैं कि आपके पार्टनर को ना बहुत सारी चीज़ें दिखती हैं, बहुत सारी चीज़ें दिखती हैं। ऐसा दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन को महसूस ये भी हो रहा था कि कहीं ना कहीं आप भी इनसे बात करने में इंटरेस्टेड हो, है ना, क्योंकि जो इनको पीस आपके साथ फील होता है वही आ, आपके पार्टनर को भी फील होता है, है ना। यानी कि आपके पार्टनर, आप दोनों ही एक दूसरे के साथ काफ़ी पीस फील करते हो। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, आपके पार्टनर को महसूस होता हुआ क्लियरली दिख रहा है कि मुझे जाना चाहिए। ये पर्सन आज सुबह सुबह जो है ना एक्शन लेने के मूड में पूरी तरीके से आ चुके थे। ये पर्सन का मन काफ़ी ज़्यादा मुझे अपने आ, कहते हैं ना कि अब मन कंट्रोल के बाहर है, ठीक ऐसी एनर्जी है आपके पार्टनर की आज सुबह सुबह की। आपके पार्टनर को महसूस ये भी हो रहा था कि मुझे जो है ना उसकी तरफ जाना ही पड़ेगा, जाना ही चाहिए मुझे, किसी भी तरीके से मुझे जाना चाहिए। और आपके पार्टनर आपसे थोड़ा सा डरते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। खैर यहाँ पे ये दिख रहा है ज़रूर कि यस, आपके पार्टनर को आपके साथ आने में काफ़ी इंटरेस्ट है, ठीक है। <clears throat> चलिए देखते हैं कि और आपके लिए क्या कार्ड्स आते हैं। मेरे व्यूवर्स क्या सोच रहे थे आज सुबह सुबह, गाइड करें। मेरे व्यूवर्स क्या सोच रहे थे आज सुबह सुबह अपने पार्टनर के बारे में। Okay, kids, okay, mirror self, new beginning, soon, wow, self love, hmm बहुत बढ़िया। बॉटम ऑफ द डेक है मेक द एफर्ट. चलिए कार्ड्स निकाल लेते हैं आपके लिए भी, ठीक है। किड्स का कार्ड क्यों है यहाँ पे? एस ऑफ कप्स का कार्ड, जस्टिस, मिरर सेल्फ के साथ जस्टिस का कार्ड है। New beginning, wow, ten of cups. आज सुबह सुबह क्या सोच रहे थे मेरे viewers? Nine of wands, okay, ten of pentacles, wow, काफ़ी अच्छी सोच है आपकी, काफ़ी पॉजिटिव हो आप पर्सन। और एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है bottom of the deck. So uh, मुझे यहाँ पे ये नज़र आ रहा है आपके कार्ड्स में, देखिए आपके और आपके पार्टनर के बीच में मुझे ये क्लियरली दिखाई दे रहा है कि यस, आप जो है ना अपने पार्टनर के साथ एक बहुत ही प्यारी सी न्यू बिगनिंग करना चाह रहे हो। आज सोच तो रहे थे आज सुबह सुबह कि यस <clears throat> आपके पार्टनर का कॉल, मैसेज, कुछ कुछ भी कुछ भी आपके पर्सन के पास <clears throat> आपके पर्सन का आपके पास आ जाए, ठीक है। मुझे यहाँ पे न्यू बिगनिंग की खास तौर से एनर्जी दिखाई दे रही है कि यस, न्यू बिगनिंग की एनर्जी है। आपको ऐसा भी लगता है कि आपके जो पार्टनर है ना वो आपसे ट्रू लव करते हैं, ठीक है। आपको ऐसा फील होता है, आपको लगता है कि यस, ये जो पर्सन है मुझसे दूर नहीं जा सकता है, मुझसे कभी दूर नहीं जा सकता है, क्योंकि जब भी आप चीज़ें देख रहे हो ना, आप उदास तो हो लेकिन आप पॉजिटिव भी हो रहे हो कि मेरे साथ कुछ गलत नहीं होगा, कुछ भी गलत नहीं होगा। मुझे यहाँ पे फील करते हुए आप दिखाई दे रहे हो, क्लियरली दिखाई दे रहे हो। मुझे ऐसा फील हो रहा है ना कि नहीं, अब जो है ना आपके साथ जो भी रिश्ता है गहरा होना चाहिए। गहराई से रिश्ते जो बनते हैं ना वो काफ़ी अच्छे, काफ़ी दूर तक जाते हैं। और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपकी एनर्जी भी वही है कि रिश्ते गहरे ही होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि यस, आप अपने रिश्ते को लेकर के, आप अपने पर्सन को लेकर के काफ़ी ज़्यादा सीरियस हो चुके हो अब। और मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपकी लाइफ, आपकी लाइफ बदलने वाली है। आपको ये भी फील हो रहा है कि आपकी लाइफ ना बदल जाएगी, आपकी लाइफ में बहुत सारी कुछ चीज़ें जो है ना होने वाली हैं और हो सकती हैं। मुझे ये दिख रहा है क्लियरली कि यस, टेन ऑफ कप्स की कार्ड न्यू बिगनिंग की तरफ दर्शा रहा है, यानी कि न्यू बिगनिंग के रूप में आप अपनी लाइफ में बस आप अपने पार्टनर का साथ चाहते हो as a family, as a person. मुझे दिख रहा है कि आप इनके साथ रिलेशनशिप में रियूनियन चाहते हो, और अगर ब्रेकअप हो गया है तो, और बात हो रही है तो आप इनसे चाहते हो कि इस रिलेशनशिप में कम से कम आपके पार्टनर अब इस साल तो आपसे शादी कर ही ले, ठीक है। और आप दोनों का जो एक ड्रीम है, मुझे लगता है ख़ास तौर से बच्चों का कोई ड्रीम है आप लोगों का, और आप यही सोच रहे थे आज सुबह सुबह कि आपके पार्टनर अगर आपके साथ आ, मतलब एक नई शुरुआत करते हैं तो आप इनसे कमिटमेंट की ही डिमांड करोगे, क्योंकि मुझे फ़ील हो रहा है कि नहीं आपको कमिटमेंट चाहिए, आपने बहुत वेट कर लिया है ऑलरेडी और अब जो है ना आप वेट नहीं करना चाहते हो, क्योंकि दोबारा से अगर वेट किया तो पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा। आपको लगता ज़रूर है कि आपके पार्टनर आपको बहुत जल्दी मैसेज करेंगे, उनकी तरफ से कुछ ना कुछ आपको जो है पॉजिटिव रिस्पांस देखने को ज़रूर मिल सकता है, पॉजिटिव रिस्पांस देखने को मिलेगा, ताकि आपकी लाइफ में भी वो सारी खुशियाँ आएंगी जो कि आप जो कि आप चाहते हो कि आपकी लाइफ में आए, है ना। तो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है कि सेल्फ लव ऐसा दिख रहा है जैसे कि आप अपने आप से भी प्यार करने लगे हो। अब अब आपने अपने आप से प्यार करना सीखा है, आपने जब अपने आप को रियलाइज़ किया है, आपने अपने आप को देखा है, तो हालांकि आपको फील ज़रूर हुआ है कि आपको अपने आप से प्यार करना चाहिए, आपको अपने अपने आप के लिए भी तो जीना चाहिए ना। हम दूसरों के लिए कब तक जिएंगे, हम अपने आप के लिए भी तो जी सकते हैं ना। तो वही जो है ना मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपको फील हुआ है और आपने सेल्फ लव करना सीख लिया है और अब जो है आपको बहुत ज़्यादा, आप पहले से तो बहुत ज़्यादा अच्छे हो गए हो, पॉजिटिव हो गए हो, ठीक है, ऐसा मुझे नज़र आ रहा है। ऐसा सोच रहे हो कि आपकी लाइफ में एक दिन परिवार आएगा ज़रूर, आपके पार्टनर आपसे शादी करेंगे ज़रूर, या वो नहीं करेंगे तो कोई तो ऐसा होगा जो कि शादी करेगा जिससे जिसके साथ जो है ना आप अपनी पूरी लाइफ में खुश रहोगे, ठीक है। तो ऐसा मुझे फील हो रहा है। चलिए देखते हैं कि आपके जो पर्सन हैं उनके लिए आप क्या फील कर रहे थे आज सुबह सुबह, क्योंकि आपकी भी फीलिंग्स को हम चेक करना पड़ेगा। तो देखते हैं। Knight of swords, okay, justice की एनर्जी फिर से आ गई। <laughs> ओके, मुझे जहाँ तक लगता है कि जस्टिस की डिमांड ज़्यादा करने वाले लोग हैं यहाँ पे <clears throat> और आपके साथ जस्टिस हुआ भी नहीं है, तो इसलिए मुझे ज़्यादा जस्टिस की एनर्जी यहाँ पे आ रही है। ओके, किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, bottom of the deck, page of cups का कार्ड। ओके, सो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में, देखिए आपके और आपके पार्टनर के बीच की एनर्जी मुझे क्लियरली नज़र आ रही है कि देखिए आपको फील होता हुआ दिख तो रहा है कि आपके पार्टनर आपकी लाइफ में आना चाहते हैं, आपकी लाइफ में आकर के इस रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाहते हैं। आपको फील ज़रूर हुआ है, लेकिन यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपको कहीं ना कहीं ये भी लगता है कि पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, कुछ ना कुछ माइंड में ज़रूर है आपके जो कि आप छुपा रहे हो, ठीक, यहाँ पे छुपाते हुए दिखाई दे रहे हो। आपके दिल में कुछ ऐसी बातें भी हैं जिनको लेकर के आप इनसिक्योर फील कर रहे हो और ऐसा लगता है जैसे कि आप वो बातें बता दोगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आप, आप अपने आप से भी भागते हुए दिखाई दे रहे हो, आप अपनी फीलिंग से, अपनी तकलीफ़ से भी भागते हुए दिखाई दे रहे हो। मुझे ऐसा फील हो रहा है ना कि आप अपने लाइफ में बहुत कुछ मिस कर रहे हो, बहुत कुछ मिस कर रहे हो सिर्फ इस पर्सन को पाने के लिए। मुझे ये दिखता है कि यस, आपको, मुझे लगता है कि कुछ लोगों ने तो आफ्टर मैरिज कुछ ही महीनों के बाद जो है ना आपको छोड़ दिया और जिसकी वजह से आप तकलीफ़ में मुझे फील मतलब कि दिख रहे हो और फील करते हुए दिखाई दे रहे हो। यहाँ पे मुझे क्लियरली दिख रहा है कि यस, आप अब जो है ना आपको जस्टिस मिलेगा। आपको ये ज़रूर है कि मुझे जस्टिस मेरा ईश्वर ज़रूर देगा, मेरा भगवान ज़रूर देगा मुझे जस्टिस, और मुझे किसी भी तरह किसी भी हालात में मुझे जस्टिस चाहिए। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि किसी भी हालात में जो है ना आपको जस्टिस चाहिए, ऐसा फील होता हुआ मुझे दिख रहा है। और ये भी दिख रहा है किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी, किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी भी क्लियर बता रही है कि यस यस यहाँ पे आपके पार्टनर आपकी तरफ लॉयल होकर के आएंगे। आपको ऐसा फील हो रहा है, आपको लगता है कि ये पर्सन जो है ना जब भी आएगा मेरे पास एक तरीके का लॉयल पर्सन बन कर के आएगा, ठीक है, तभी मैं उसे एक्सेप्ट करूँगी। आपकी ऐसी एनर्जी मुझे फील होती हुई दिखाई दे रही है, ठीक। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि नहीं, अब जो है ना आपको अपने साथ, अपने पर्सन के साथ एक जस्टिस वाली एनर्जी को फील करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो, ठीक है। चलिए कुछ और कार्ड्स निकालते हैं, गाइड करें एंजल्स। ओके, देखते हैं कि क्या कार्ड्स निकल के आते हैं इस रिश्ते में, आगे क्या होने वाला है, गाइड करें, फ्यूचर क्या होने वाला है इस रिलेशनशिप का। Five of swords, the sun, page of cups, wheel of fortune, okay, Ten of wands, okay, bottom of the deck. यहाँ पे टेन ऑफ व्हील का कार्ड है, ten of wheel, okay. So मुझे यहाँ पे ये नज़र आ रहा है आपके कार्ड्स में कि देखिए आपके पार्टनर और आपके बीच का जो रिलेशनशिप है आगे फ्यूचर में क्या होने वाला है। तो फ्यूचर में मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर ना बहुत ज़्यादा आपके लिए लड़ाई करने वाले हैं अपने घर वालों से, ठीक है, या फिर कहें तो अपने किसी ऐसे फ्रेंड से जो कि आपका बुरा चाहता था, ठीक है, यानी कि आपका साथ नहीं चाहता था वो इंसान, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ बातें ऐसी हैं जो कि आपके पार्टनर के मन में हैं, आपके लिए इनके कान भरे गए हैं बहुत अच्छे तरीके से, और वो सारी चीज़ें जो है ना इग्नोर करते हुए आपके पार्टनर मुझे दिखाई दे रहे हैं। अब इनका दिख रहा है कि इस रिलेशनशिप में आगे क्या होगा, तो मुझे क्लियर दिख रहा है कि ये पर्सन अब अपने रिलेशनशिप के लिए थोड़ा स्टैंड लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, थोड़ा सा बातें करते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि मुझे दिख रहा है द सन की एनर्जी के अनुसार से कि यस आपके पार्टनर को आपके साथ जो रिलेशनशिप है काफ़ी ब्राइट नज़र आ रहा है। ऐसा दिखता है जैसे कि आपके साथ ही आकर के इनकी सोल को पीस मिलेगा। और मुझे दिखता है कि यस आपके पार्टनर एक तरीके का ये जो रिलेशनशिप है काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से जी पाएंगे। तो दिख तो रहा है कि यस आपके पार्टनर आपके साथ बहुत सारे डिज़ायर्स हैं इनके जो कि फुलफ़िल करना चाहते हैं ये पर्सन, और ये इस रिलेशनशिप में आगे क्या होने वाला है तो मुझे दिख रहा है कि पेज ऑफ कप्स का कार्ड आपके पार्टनर आपके साथ एक कहते हैं ना कि प्रपोज़ल देना है ना, तो प्रपोज़ल आपके पार्टनर देते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। मुझे ये भी दिख रहा है कि इस रिलेशनशिप में आगे क्या होगा, तो इस रिलेशनशिप में आगे बढ़ने से पहले आपके पार्टनर की फैमिली काफ़ी इनको बर्डन डालेगी, काफ़ी परेशान करेगी, काफ़ी ह्यूमिलेट करेगी। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि नहीं, आपके पार्टनर को इतना ज़्यादा बर्डन में डाल दिया जाएगा ना कि ये जो पर्सन है आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे, है ना। जैसे कि प्रेशर डालना कि नहीं तुम नहीं जा सकते हो, तुम नहीं जा सकते हो, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, बहुत इमोशनली ब्लैकमेल भी किया जा सकता है आपके पार्टनर को, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यस आपके पार्टनर को ना आपके साथ जो रिलेशनशिप जो है ना ये काफ़ी बेहतरीन तरीके से रखना है, काफ़ी बेहतरीन तरीके से। wheel of fortune का कार्ड है, आपके पार्टनर आपसे भाग नहीं सकते हैं। आप दोनों का कर्मा ही ऐसा है कि आप दोनों को एक दूसरे के करीब आना ही पड़ेगा। और ये पर्सन की एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है कि ये पर्सन को भी जो है ना यहाँ पे फील होता हुआ मुझे दिख रहा है कि नहीं, ये पर्सन भी जो है ना आपके पास आने में काफ़ी इंटरेस्टेड है, ठीक है। और ये पर्सन की एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है कि ये पर्सन आपको छोड़ के कहीं किसी और के पास नहीं जाना चाहते हैं।
ठीक, मुझे ऐसा फील हो रहा है आपके कार्ड्स में, ऐसा दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर आपको छोड़ करके एक तरीके का कोई भी रिलेशनशिप निभाना मुझे नहीं लगता है कि इनके लिए बेनिफिशियल होगा। और ये रिलेशनशिप का फ्यूचर यही होगा कि फाइनल काफ़ी मुश्किलों के बाद आप दोनों का मिलन होगा, काफ़ी मुश्किलों के बाद आप दोनों एक दूसरे के करीब आएंगे, एक दूसरे को समझेंगे, एक दूसरे को फील करेंगे, एक दूसरे को जानेंगे, ठीक है। तो मुझे ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है। तो ये मुझे नज़र आ रहा है आपकी कार्ड्स में और मैं आपको कुछ बताना चाहूँगी। <clears throat> देखिए, जो लोग भी लेना चाहते हैं ब्रेसलेट, जो लोग भी रेमेडी करवाना चाहते हैं, जो लोग रिचुअल करवाना चाहते हैं विद गारंटी, जो लोग हम लोग करके देते हैं विथ गारंटी, कोई भी रिचुअल करवाइए, चाहे आप बिजनेस के लिए करवाइए, चाहे जॉब के लिए करवाइए, चाहे आप अपने पर्सनल लाइफ के लिए करवाइए, यानी कि आप थर्ड पार्टी रिलेशनशिप से परेशान हैं या फिर कहें तो आपकी लाइफ में कोई ऐसा पर्सन आ गया है जो कि आपको परेशान कर रहा है, या फिर कहें तो आपकी लव मैरिज नहीं हो पा रही है, या आपके और आपके हस्बैंड के बीच में काफ़ी कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं जिसको ख़त्म करना है और आप अपने हस्बैंड के साथ अपने वाइफ के साथ रहना चाहते हो, तो उसके लिए भी रिचुअल्स हम करते हैं जो कि गारंटी के साथ हम लोग करके देते हैं और बहुत सारे लोगों का करके दिया है। मैंने आपसे बहुत सारी कुछ चीज़ें साझा की हैं पहले भी। तो अगर आप करवाना चाहते हैं कोई भी रेमेडी, कोई भी रिचुअल, तो आप लोग करवा सकते हैं। और साथ ही साथ जिनको ब्रेसलेट चाहिए, जैसे कि मैं आपको आज इस एवल आई ब्रेसलेट के बारे में बताना चाहूँगी, ठीक है। ये एवल आई ब्रेसलेट देख रहे हो कितना प्यारा है, कितना ज़्यादा प्यारा। ये जो ब्रेसलेट है आपके लिए इतना बेनिफिशियल है, जिसे कहते हैं ना कि इसे पहन लो तो आपके अंदर पॉजिटिविटी भर जाती है। इस ब्रेसलेट से पॉजिटिव हो जाते हो आप। आपकी लाइफ में जितनी मुश्किलें हैं वो धीरे धीरे आसान सी लगने लगती हैं आपको। एक तरीके का ये जो पॉजिटिव है, ये जो ब्रेसलेट है, ये आपका माइंड पॉजिटिव करता है। आपकी लाइफ में जितनी प्रॉब्लम है उससे लड़ने में काफ़ी काफ़ी ये आपको हेल्प करता है। साथ ही साथ आपके काम बनते बनते रुक जाते हैं तो उसमें भी ये हेल्प करेगा और आपके माइंड को काफ़ी पॉजिटिव रखेगा, आपको क्लियर डायरेक्शन देने में ये हेल्प करेगा। साथ ही साथ आपके बिजनेस में भी प्रॉब्लम हो रही है तो उसमें भी आपको ये हेल्प करेगा, ठीक है। और अगर आपको नज़र का दोष है या आपको कोई बोल देता है, कोई टोक देता है, तो आपको उससे भी प्रॉब्लम है तो आपके लिए ये बेस्ट है, ठीक है। ये जो है एवल आई, आप लोग जानते हो प्रोटेक्शन के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। प्रोटेक्शन के लिए यानी कि आ, ये आपके साथ है तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कहीं भी आपका कुछ भी नहीं हो सकता है अगर ये ब्रेसलेट आपने वियर किया तो, ठीक है। तो ये जो ब्रेसलेट है आप लोग लेना चाहते हैं तो ज़रूर लीजिए, क्योंकि जो ब्रेसलेट मैं दिखा रही हूँ ना ये काफ़ी बेहतरीन सा है, काफ़ी बेहतरीन सा, काफ़ी एक अलग सी एनर्जी को जो है ना ये अट्रैक्ट करता है आपके पास, ठीक है। तो इससे पहनने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, आप चाहें तो गूगल कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए, या आप ऑर्डर करने के लिए आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है, इस स्क्रीन पे नंबर पे जो है ना आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर के भेज सकते हैं मुझसे और इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं कि ये जो है ना आपको कब वेयर करना है, कैसे करना है और आप ऑर्डर कब करेंगे, कैसे करेंगे, कैसे कर सकते हैं, वो सारी डिटेल्स आप जब पूछना चाहते हैं, जो भी पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं, ठीक है। हाँ, इस ब्रेसलेट के बेनिफिट्स के लिए आप ये ब्रेस ये जो वीडियो है ना इसको देख लीजिएगा बस, ठीक है। तो क्योंकि बेनिफिट्स वहाँ पे बताना पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्लाइंट्स बहुत ज़्यादा मैसेजेस करते हैं तो सबको हैंडल करना होता है ना। तो अगर आप लोग जो लोग भी लेना चाहते हैं ज़रूर लीजिए, ठीक, ये एवल आई ब्रेसलेट। चलिए फिर मिलते हैं फिर किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.